आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, तो हमें प्रश्न में दिया गया है, एक व्यक्ति X सौ रुपए की वस्तु को दस प्रतिशत की हानि से व्यक्ति Y को बेच देता है। Y उस वस्तु को दस प्रतिशत लाभ से व्यक्ति Z को बेच देता है। तो Y ने किस मूल्य पर वस्तु Z को बेची, यह हमें ज्ञात करना है। तो बच्चों देखो, इसके लिए हमें चार विकल्प दिया गया है। ए विकल्प में सौ रुपये, बी विकल्प में निन्यानवे रुपये, सी विकल्प में एक सौ दस रुपये, डी विकल्प में एक सौ एक रुपये। तो दिए गए चारों विकल्प में से बच्चों हमें सही विकल्प का चयन करना है, ठीक है। तो बच्चों देखो, यहाँ पर व्यक्ति X के लिए, व्यक्ति X के लिए, X के लिए, के लिए वस्तु का, वस्तु, वस्तु का, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? क्रय मूल्य अर्थात सीपी क्या होगा बच्चों? तो देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, सौ रुपए की वस्तु को दस रुपए की हानि से व्यक्ति Y को बेचता है। तो बच्चों देखो यहाँ पर वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, सौ रुपए, ठीक है, अर्थात सीपी कितना है, सौ रुपए। अब बच्चों देखो इस वस्तु का का विक्रय मूल्य क्या होगा, अर्थात एसपी क्या होगा? तो वस्तु का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य बराबर बराबर क्या होगा? तो बच्चों देखो सौ रुपए की वस्तु का दस प्रतिशत हानि। तो बच्चों देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सौ का दस प्रतिशत ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो सौ में से सौ कट गया तो हमें दस प्राप्त हुआ। अब बच्चों देखो हम क्या करेंगे, सौ का दस प्रतिशत हमें दस प्राप्त हुआ तो सौ में से हम दस घटाएंगे, सौ में से हम दस घटाएंगे तो हमें प्राप्त होगा नब्बे। अर्थात वस्तु को कितने में बेच देता है व्यक्ति X, नब्बे रुपए में बेच देता है। तो दस प्रतिशत की क्या होती है, हानि होती है, ठीक है। अब बच्चों देखो यहाँ पर व्यक्ति Y को ये बेच देता है, ठीक है। तो व्यक्ति, व्यक्ति Y के लिए, Y के लिए, Y के लिए वस्तु का, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, क्रय मूल्य क्या होगा बच्चों? तो वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा नब्बे रुपए, ठीक है। अब बच्चों देखो क्या बोल रहा है, Y उस वस्तु को दस प्रतिशत लाभ से व्यक्ति Z को बेच देता है, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों देखो व्यक्ति Y के लिए वस्तु का, वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा, तो विक्रय मूल्य हमें ज्ञात करना है तो एस पी बराबर क्या हो जाएगा? तो वस्तु का 10 प्रतिशत लाभ हमें प्राप्त हो रहा है, अर्थात बच्चों यहाँ पर 90 का 10 प्रतिशत तो 10 बटे सौ तो यहाँ से शून्य से शून्य कट गया, यहाँ पर शून्य से शून्य कट गया तो हमें नौ प्राप्त हुआ। और हम जानते हैं बच्चों विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है, यहाँ पर लाभ हो रहा है तो सीपी प्लस लाभ अर्थात नौ, ठीक है? तो नब्बे प्लस नौ कितना हो जाएगा? निन्यानवे रुपये अर्थात विक्रय मूल्य वस्तु का कितना हो जाएगा? निन्यानवे रुपये व्यक्ति वाई के लिए, ठीक है? अब बच्चों हमें क्या पूछा जा रहा है देखो प्रश्न में, वाई ने किस मूल्य पर वस्तु जेड को बेची? तो बच्चों देखो व्यक्ति वाई के लिए वस्तु का विक्रय मूल्य हम लोगों ने कितना ज्ञात किया है बच्चों? निन्यानवे रुपए, ठीक है? अर्थात व्यक्ति वाई ने निन्यानवे रुपए में वस्तु को वस्तु को जेड व्यक्ति को बेचा है, ठीक है? तो निन्यानवे रुपए हमारा सही विकल्प होगा। तो विकल्प भी हमारा यहाँ पर सही विकल्प है, बाकी विकल्प गलत हो जाएगा, ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।